नमस्कार दोस्तों, भारत अपनी धार्मिक विशेषता और संस्कृति के कारण विश्व भर में प्रचलित है। अध्यात्म, दर्शन, शांति आदि के लिए विदेशों से लोग यहाँ आते हैं और विभिन्न धार्मिक स्थलों पर जाते हैं। वह केवल मनोरंजन या पर्यटन की दृष्टि से ही नहीं आते, बल्कि विश्व की सबसे प्राचीन संस्कृति से रूबरू समझने और आत्म शांति के उद्देश्य से भी आते हैं। आज हम भारत के प्रमुख धार्मिक स्थलों के बारे में आपको बताएंगे और साथ ही उनसे जुड़ी संपत्ति, आय की जानकारी भी आपके साथ साझा करेंगे, जिसे जानकर निश्चय ही आपको आश्चर्य होगा। खासकर इन प्रमुख धार्मिक स्थलों की संपत्ति या आय के बारे में जानकर आप हैरान रह जाएंगे। वैसे आप सभी ने इन धार्मिक स्थलों और मंदिरों के बारे में सुना होगा, गए भी होंगे, लेकिन जो जानकारी हम आपके साथ साझा कर रहे हैं शायद उससे आप सभी अनभिज्ञ होंगे। जहां 10 लाख से भी ज्यादा मंदिर और 100 मंदिर ऐसे हैं जहां सालाना चढ़ावा भारत के बजट के कुल योजना व्यय के बराबर है। आइए आपको भारत के कुछ प्रमुख मंदिरों के आय के बारे में बताते हैं। पहला मंदिर है पद्मनाभ स्वामी मंदिर, जो कि केरल राज्य में स्थित है। पद्मनाभ स्वामी मंदिर में मिले खजाने से अब ये मंदिर सबसे धनी मंदिर बन गया है। यह मंदिर केरल के तिरुवनंतपुरम में स्थित है। पद्मनाभा मंदिर 1 लाख करोड़ रुपए से भी कई अधिक का खजाना यहाँ से मिला है और अभी एक तहखाना खुलना शेष है। यह मंदिर बेशुमार दौलत का स्वामी है। आप सभी ने इस मंदिर के बारे में समाचार माध्यमों के जरिए अवश्य सुना और देखा होगा। दूसरा, तिरुपति बालाजी मंदिर, जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। तिरुपति बालाजी की आय या संपत्ति के मामले में यह दूसरे नंबर पर है। इस मंदिर के पास इतना खजाना है जितना पुराने जमाने के राजा महाराजाओं के पास भी नहीं था। तिरुपति बालाजी के खजाने में 8 टन ज्वेलरी है, 650 करोड़ की वार्षिक आय और अलग-अलग बैंकों में मंदिर का 3000 किलो सोना और 1000 करोड़ रुपए फिक्स डिपॉजिट है। हर साल भक्तों के मुंडाए हुए बालों की नीलामी के बाद मंदिर के खजाने में करीब 39 करोड़ रुपए जमा होते हैं। मंदिर में रोज 1.5 लाख लड्डू बनाए जाते हैं, जिसे मंदिर सालाना 1 करोड़ 10 लाख के आसपास राजस्व अर्जित करता है। और तीसरा है शिरडी के साईं बाबा मंदिर, महाराष्ट्र। शिरडी के साईं बाबा मंदिर देश का सबसे अमीर मंदिरों में से एक है। सरकारी जानकारी के मुताबिक उनके पास 32 करोड़ रुपए के आभूषण हैं और 450 करोड़ रुपए का निवेश है। शिरडी साईं मंदिर के दैनिक आय लगभग 60 लाख रुपए है और सालाना आय 210 करोड़ रुपए की सीमा पार कर चुकी है। इसके बाद बात करते हैं सिद्धि विनायक मंदिर की, जो कि महाराष्ट्र में ही स्थित है। मुंबई में स्थित सिद्धि विनायक मंदिर देश में चौथे नंबर का सबसे अमीर मंदिर है। सिद्धि विनायक मंदिर की सालाना आय 46 करोड़ रुपए है। वहीं 125 करोड़ रुपए का फिक्स डिपॉजिट जमा है। गणेश जी के मंदिर के रूप में यह मंदिर देश में बहुत ही प्रसिद्ध है। और अगला है वैष्णो देवी मंदिर, जो कि जम्मू में स्थित है। भारत में सबसे ज्यादा लोग तिरुपति बालाजी मंदिर के बाद वैष्णो देवी मंदिर के दर्शन के लिए जाते हैं। तकरीबन आठ लाख लोग सालाना माता जी के दर पर जाते हैं और माता वैष्णो मंदिर की सालाना आय 500 करोड़ रुपए के आसपास है। इसके बाद बात करते हैं स्वर्ण मंदिर गुरुद्वारे की, जो कि पंजाब के अमृतसर में स्थित है। सिखों का पवित्र स्थल स्वर्ण मंदिर सिखों का सबसे बड़े गुरुद्वारे के तौर पर प्रसिद्ध है, जहां हर रोज चालीस हजार श्रद्धालु दर्शन के लिए आते हैं। अमृतसर का स्वर्ण मंदिर और दिल्ली के तीन प्रमुख गुरुद्वारे रकाबगंज, बंगला साहिब और गुरुद्वारा शीशगंज भी चढ़ावे की दृष्टि से बड़े संपन्न गुरुद्वारे हैं। गुरु ग्रंथ साहिब में एक चांदी की कैनोपी है जो कि कीमती पत्थरों से सजा हुआ है। विशेषज्ञों का दावा है कि स्वर्ण मंदिर भारत में सबसे अमीर धनी मंदिरों में से एक है। इसकी कुल संपत्ति अभी तक अज्ञात है। और अगला मंदिर है जगन्नाथपुरी मंदिर, ओडिशा। यह मंदिर पुरी के भगवान जगन्नाथ को समर्पित है, जिसे दरिद्र नारायण के नाम से भी जाना जाता है। 50 करोड़ वार्षिक आय के साथ इसकी कुल संपत्ति 250 करोड़ रुपए है। बारहवीं शताब्दी में इस मंदिर के खजाने के लिए इस पर 18 बार हमला किया गया था। इस मंदिर के सात कक्ष हैं, जिनमें से केवल दो ही मंदिर के लिए खोले गए हैं। और अगला मंदिर है सोमनाथ मंदिर, गुजरात। सोमनाथ मंदिर की संपत्ति भी रहस्य बनी हुई है, लेकिन माना यह जाता है कि ये सबसे अमीर मंदिरों में से एक है। इसका लंबा इतिहास रहा है। सूरत और मुंबई के दो व्यापारियों ने 2012 में इस मंदिर को लगभग 11 करोड़ 36 किलो सोने को दान दिया था। और इसके बाद बात करते हैं सबरीमाला मंदिर केरल की। सबरीमाला मंदिर के बारे में हमने एक खास वीडियो बनाकर आपको इसके बारे में जानकारी दी थी। इस मंदिर में लगभग पांच करोड़ श्रद्धालु दर्शन करने आते हैं। चढ़ावे के रूप में हर साल करीब 15 किलो सोना और 150 करोड़ रुपए का यहाँ चढ़ावा चढ़ाया जाता है। और इसके बाद बात करते हैं मीनाक्षी मंदिर की, जो कि तमिलनाडु में स्थित है। मीनाक्षी मंदिर मदुरै में स्थित है। इस विशाल मंदिर में 10 दिन के मीनाक्षी तिरुकल्याणम त्योहार के दौरान लगभग 10 लाख लोग दर्शन करने आते हैं, जो कि अप्रैल मई के बीच में मनाया जाता है। हर साल इसकी आय में 6 करोड़ रुपए की आमदनी बढ़ जाती है। इस मंदिर में दो स्वर्ण मूर्तियां और इसके अतिरिक्त तैंतीस हजार मूर्तियां कीमती पत्थरों की हैं। और अगला मंदिर है काशीनाथ विश्वनाथ मंदिर, उत्तर प्रदेश। भगवान शिव का सबसे पुराने निवास में से एक काशी विश्वनाथ वाराणसी में स्थित। मंदिर के उल्लेखनीय खंभों और गुंबद शुद्ध सोने से बने हुए हैं। हालांकि मंदिर की संपत्ति सार्वजनिक नहीं हुई है, लेकिन 2005 में एक पूर्व पुजारी ने 19 किलो सोने और मंदिर की अन्य संपत्तियों को छिपाने का आरोप मंदिर प्रबंधन पर लगाया था। और अगला मंदिर है गुरुवायूर मंदिर, केरल। भगवान श्री कृष्ण का ये मंदिर गुरुवायूर मंदिर है। केरल के देवस्वम बोर्ड के अधीन ये मंदिर भारत के सबसे प्रसिद्ध मंदिरों में से एक है। मंदिर की सालाना आय दो दशमलव पाँच करोड़ रुपए है और लगभग एक करोड़ रुपए का फिक्स डिपॉजिट भी जमा है। और अगला मंदिर है अक्षरधाम मंदिर गुजरात। अक्षरधाम मंदिर भले ही अपनी कमाई के लिहाज से इतनी पहचान ना रखता हो, लेकिन स्थापत्य की और भव्यता और समृद्धि के चमचमाते आकर्षण के कारण अक्षरधाम मंदिर ने बड़ी तेजी से भारतीयों के बीच अपनी पहचान बनाई है। इस मंदिर की सालाना आय 50 लाख से 1 करोड़ रुपए के बीच है। और इसके बाद बात करते हैं हम खजराना गणेश मंदिर मध्य प्रदेश। इंदौर का यह मंदिर आय के मामले में किसी से पीछे नहीं है। इस गणेश मंदिर के पास नकद के अलावा जमीन भी बहुत है, जिसकी कीमत करोड़ों में है। इन प्रमुख मंदिरों या आय की संपत्ति से आप अपना नजरिया ना बदलें, क्योंकि इन मंदिरों का आम जनता के विकास, रक्षा और उन्नति के लिए अनेक प्रकार से अप्रत्यक्ष रूप में मदद भी की जाती है। देश में ऐसे कई बार आपातकालीन स्थिति उत्पन्न हुई है, जिनसे निपटने के लिए भारत के मंदिरों और ट्रस्टों ने आगे बढ़कर भाग लिया। बीते हुए समय में यानी कोरोना महामारी से हम लोग अच्छी तरह से परिचित हैं। इस महामारी से निपटने के लिए लगभग सभी मंदिरों ने अपने राज्य सरकारों और केंद्र सरकारों को बड़ी संख्या में आर्थिक मदद प्रदान की है। उदाहरण के तौर पर जगन्नाथपुरी मंदिर ने एक दशमलव पाँच एक करोड़ रुपयों का दान ओडिशा राज्य सरकार को, ओडिशा के बासठ मंदिरों ने मिलकर एक दशमलव तीन सात करोड़ रुपए प्रधानमंत्री राहत कोष में दान किए हैं। साईं बाबा मंदिर ट्रस्ट द्वारा इक्यावन करोड़ रुपए महाराष्ट्र मुख्यमंत्री राहत कोष में दान करना, सिद्धि विनायक मंदिर ने 10 करोड़ रुपए मुख्यमंत्री राहत कोष में दान किए। महावीर हनुमान मंदिर पटना द्वारा कोविड डेडिकेटेड अस्पताल बनाना, सोमनाथ मंदिर द्वारा 1 करोड़ रुपए प्रधानमंत्री राहत कोष में दान करना, बाबा रामदेव पतंजलि ट्रस्ट द्वारा 25 करोड़ रुपए का दान प्रधानमंत्री राहत कोष में देना, स्वामी नारायण मंदिर द्वारा एक दशमलव आठ आठ करोड़ रुपए प्रधानमंत्री राहत कोष में देना और साथ ही आइसोलेशन बेड का इंतजाम करना जैसे बहुत संख्या में जन कल्याण कार्य हमारे मंदिरों द्वारा क्रियान्वित किया जाता है। तो हमें कमेंट करके बताइए कि आपको ये रिपोर्ट कैसी लगी और आप भारत के और कौन से मंदिर के बारे में जानना चाहते हैं। धन्यवाद। ऐसी और भी रोचक और दिलचस्प खबरें जानने के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट www.prsdnews.in। Link description में दिया हुआ है, अभी जाएं और विजिट करें हमारी वेबसाइट www.prsdnews.in।